अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, क्लास फोर्थ का उर्दू, तमीरी उर्दू हम अब नए सेशन के लिए शुरू कर रहे हैं। आप बच्चों ने अपना सालाना इम्तिहान दिया। अब हम नए साल का जो सेशन है वो शुरू करने जा रहे हैं। प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब बखैर आफ़ियत होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने मकसद में कामयाबी अता फ़रमाए। हमें आज नए क्लास फोर्थ का पहला लेसन शुरू करना है, जो दुआ है। दुआ से मुराद इल्तिजा, दुआ से मुराद इल्तिजा, मुनाजात, मांगना वगैरह। सबक में दिए गए नए अल्फाज जो हैं, नए अल्फाज का तारुफ़ के तौर पे वो है मुनव्वर, तौफीक, दोई, संभालूं, जज्बा। इन अल्फाज के माने याद रखने हैं और इनको जुमलों में इस्तेमाल करना है। प्यारे बच्चों, जो मुनव्वर है, मुनव्वर से मुराद रोशन होना या रोशन करना। तो अगर हम इसको जुमले में इस्तेमाल करेंगे, हम इसको इस तरह जुमला बनाएंगे, ए अल्लाह मेरी ज़िंदगी को इल्म की रोशनी से मुनव्वर कर दे, यानी मेरी ज़िंदगी को इल्म की रोशनी अता कर दे। तो ऐसे ही दूसरा अल्फाज जो है तौफीक, हौसला, हिम्मत, इसका जुमला इस तरह आएगा, ए खुदा मुझे नेक काम करने की तौफीक दे। दोई, नफ़रत करना, हर इंसान को दोई जैसी बुरी आदत से दूर रहना चाहिए। संभालूं, दुरुस्त करूं, दुरुस्त रखना, मेरे रब मुझे ऐसा इल्म अता कर जिससे मैं अपने आप को संभालूं। ऐसे ही जज्बा है, दिल का जोश, इरादा, हमें हर वक्त नेक काम करने का जज्बा अपने अंदर पैदा करना चाहिए या होना चाहिए। तो यहाँ पे हम जो शुरू करते हैं, यहाँ लेसन में इब्तदाइया में मुसन्निफ़ ने दो अल्फाज दिए हैं, वाली और माली, दो हम आवाज़ अल्फाज हैं। इनमें हर एक हरूफ में, हर एक अल्फाज में चार हरूफ हैं, जैसे वाव, अलिफ, लाम, या, और माली में मीम, अलिफ, लाम, या। अब मुसन्निफ़ ने यहाँ पे सवाल दिया है कि आप भी ऐसे ही चार चार हरूफ के अल्फाज लिखिए जिनकी आवाज़ एक हो। अब जो हमने यहाँ पे लिखे हैं, जो हम लिखेंगे, पढ़ेंगे, उसमें पहला ये है अकरब, अलिफ, काफ, रे, बी, अकरब, इसका मतलब है करीब, नज़दीक। और दूसरा अकरब, ऐन, काफ, रे, बी, अकरब, बिच्छू। नंबर दो चारा, चिमलिफ चार एलिफ रा चारा, चारा से मुराद घास। चिमलिफ चार ए हरा चारा, कोशिश। तीसरा अदीम, अदीम, ऐन दाल या मीम अदीम, अलिफ दाल या मीम अदीम, ऐन दाल या मीम अदीम से मुराद नायाब, नायाब। और अदीम, अलिफ दाल या मीम अदीम से मुराद कच्चा, कच्चा। अब चौथा जो है वो है नज़ीर, नून ज़ोई ये नज़ीर, इससे मुराद बेमिसाल, बेमिसाल। और है नज़ीर, इस नज़ीर से मुराद डराने वाला, डराने वाला। और पांचवा लफ्ज़ है सिला, सीन लाम अलिफ हाई, सिला से मुराद हथियार। और स्वाद लाम अलिफ हाई सिला, सलाह से मुराद मशवरा। यहाँ मैंने बताया सिला, सिला से मुराद हथियार और सलाह से मुराद मशवरा। ये पाँच चार अल्फाज, चार हरूफ के अल्फाज हमने यहाँ पे जो लिखे हैं, पांच पांच हरूफ वाले। एक नंबर एक आया अकरब, अकरब और अकरब, ऐन से और अलिफ से, चारा अलिफ लास्ट में और राहा अलिफ लास्ट में। अदीम से मुराद नायाब, अदीम से मुराद कच्चा।
अदीम कच्चा। और मैंने बताया नज़ीर, नज़ीर नून ज़ोयर या नज़ीर बेमिसाल, और नज़ीर नून ज़ाल ये या नज़ीर डराने वाला। और सिला और सला, स्वाद से और सीन से, सीन से हथियार, स्वाद से सला। अब यहाँ पे मुसन्निफ़ ने ज़रा बूझने के लिए बताया है, जब आए तो अल्हम्दुलिल्लाह, सुनने वाला यरहमुकल्लाह, शुक्र करें हम जब वो आए, वहमी उसको बुरा बताए। ये पहेली है, चार हुरूफ का लफ्ज़ है, छ से शुरू होता है और काफ पर यानी कीफ जिसको हम पढ़ते हैं पर ख़त्म होता है। इससे क्या मुराद है? प्यारे बच्चों, आप ये जानते हैं कि जब इंसान को छींक आती है तो अल्हम्दुलिल्लाह कहता है और सुनने वाला जो होता है वो यरहमुकल्लाह कहता है। इसलिए ये चार हुरूफ से बनने वाला हुरूफ है छींक। छ या नून कीफ, छींक। ये याद रखना प्यारे बच्चों। अब यहाँ पे मुसन्निफ़ ने अल्फाज को बेतरतीब लिखा है, इनको बातरतीब बना के हमें सही जुमले में तब्दील करना है। बेतरतीब मुसन्निफ़ ने इस तरह लिखा है है रखता अल्लाह को उन दोस्त जो करते पर दूसरों रहम हैं और हैं कि उन भलाई चाहते। तो यहाँ पे अब इसको हमें सही तरतीब से लिखना है। वो इस तरह है, अल्लाह उनको दोस्त रखता है, अल्लाह उनको दोस्त रखता है जो दूसरों पर रहम करते हैं और उनकी भलाई चाहते हैं।
चाहते हैं। ये इस बेतरतीब जुमले की सही तरतीब है। प्यारे बच्चों, ये ऐसी बात है जो हमारे लिए पूरी ज़िंदगी में रहनुमाई का काम दे। यानी अल्लाह उन लोगों को अपना दोस्त रखता है, अपना करीबी रखता है जो दूसरे लोगों पे, यानी अल्लाह के बंदों पे रहम करे और उनकी भलाई के लिए काम करता रहे। तो अब हमें जो नज़म शुरू करनी है वो इस तरह है। शायर ने यहाँ पे नज़म जो दी हुई है, ये तरमीम शुदा नज़म है, कृष्ण परवेज़ की है। शायर इसमें दुआ के तौर पे खुदा से इल्तिजा करता है, मांगता है कि खुदाया मिले इल्म की रोशनी, मुनव्वर हो उससे मेरी ज़िंदगी। खुदाया मिले इल्म की रोशनी, मुनव्वर हो उससे मेरी ज़िंदगी। चलूँ नेक रास्ते पे मैं उम्र भर, हो सच्ची कमाई पे मेरी गुज़र। जहाँ मैं सबों से मिलूँ प्यार से, न छोटा छोटा करूँ दिल कभी हार से। बदी से बचूँ मैं भलाई करूँ, नहीं भूल कर भी बुराई करूँ। ये तौफीक देना मुझे खुदा, करूँ फ़र्ज़ दुनिया में अपना अदा। न दोई का जज्बा कभी दिल में हो, संभालूँ इसे मैं जो मुश्किल में हो। यही बस है या रब मेरी आरज़ू, तेरा जलवा मुझको मिले चार सौ। प्यारे बच्चों, इस नज़म को आप भी अपनी जगह तरन्नुम के साथ पढ़ने की कोशिश करें और तरन्नुम में पढ़ने में ही सही मिठास, सही मज़ा है नज़म पढ़ने का। इसमें आप एक बात याद रखेंगे कि शायरी में चाहे नज़म हो, गज़ल हो, जो भी सिनफ़ इसमें हो, जो भी किस्म हो, उसमें रदीफ़ और काफ़िये का इस्तेमाल होता है। प्यारे बच्चों, जैसे इस पहले शेर में की रोशनी मेरी ज़िंदगी, उम्र भर गुज़र, प्यार से, हार से, भलाई करूं, बुराई करूं, खुदा अदा मैं मैं हूँ या दिल में हूँ, मुश्किल में हूँ, आरिज़ो सो। प्यारे बच्चों, इन अल्फाज को शायरी की सिनफ़ में रदीफ़ और काफ़िया कहा जाता है, जिसको आप अंग्रेज़ी में राइमिंग वर्ड्स कहते हैं। ये एक आवाज़ पे ख़त्म होते हैं, जैसे रोशनी, ज़िंदगी, यहाँ पे दोनों या पे ख़त्म हुए हैं, एक ही इनकी आवाज़ है, इसलिए इन अल्फाज को रदीफ़ काफ़िया कहते हैं। और आप याद रखेंगे, जो ये आखिरी लफ्ज़ है रोशनी और ज़िंदगी, इसको रदीफ़ कहा जाता है। जैसे बार गुज़र, से से, करूँ करूँ, खुदा अदा, ये एक ही आवाज़ पर ख़त्म होते हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ तक जो अल्फाज के जुमले, ये चार हम आवाज़ अल्फाज पाँच और ज़रा बोझिए, ये सेंटेंस जो हमने लिखा, जुमला जो लिखा सही तरतीब में, इसको आप जहनशीन करें और इस नज़म को तरन्नुम के साथ पढ़ें। कल इंशाअल्लाह इस सबक की पूरी तशरीह अगले लेसन में होगी।